जय हिंद दोस्तों, मैं मनीष कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ सत्र 2024 और 25 का एडमिशन स्टार्ट हो गया है। आप यूजी और पीजी और डिप्लोमा के लिए आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले आप आ जाएंगे इस ऑफिशियल वेबसाइट पे, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वेबसाइट पे आने के बाद देखेंगे यहाँ पे एक सूचना आपको दिखाई देगी चलता हुआ यहाँ पे आवेदन के संबंध में। तो सिंपल आपको इसी पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ देख रहे हैं आप, मैं इसको रेड कलर में इसको कर दिया हूँ। यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे आवेदन करने के लिए। जैसे ही क्लिक करेंगे अब देखेंगे आपके सामने जो है कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आप एडमिशन के पोर्टल पे आ जाएंगे। आने के बाद दोस्तों यहाँ देखेंगे प्रोग्राम शेड्यूल दिया गया है। सिंपल इस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कौन कौन से कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं। स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए दिया गया है डिप्लोमा डांस कथक। यहाँ देखेंगे जो इसकी आवेदन तिथि है वो देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इसकी अंतिम तिथि जो है यहाँ से देख सकते हैं। उसी प्रकार से नीचे बढ़ेंगे, यहाँ पे बीएफए दिया गया है। तो यहाँ पे जो भी आप देखना चाहते हैं कौन कौन सा कोर्स अवेलेबल है तो यहीं से आपको देखने को मिल जाएगा। इसकी आवेदन तिथि कब है और इसकी अंतिम तिथि कब तक है यहाँ से देखने को मिलेगा। स्क्रॉल करके और भी नीचे बढ़ेंगे तो जितने भी कोर्सेस हैं यूजी और पीजी के, डिप्लोमा के, सब यहाँ पे शो करेगा। यहाँ देखेंगे वन टू थ्री फोर करके दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके इसके आगे का भी आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कौन कौन से कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। और सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन दिखाई देगा, तो सिंपल इस पर क्लिक करेंगे। अब आवेदन करने के लिए यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ देखेंगे कुछ फॉर्म ऐसा खुल के आएगा, अप्लीकेंट फुल नेम यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप अपना पूरा नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा, नाम पूरा लिख देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे अपना देंगे, यहाँ से डेट को, यहाँ से मंथ को, यहाँ से ईयर को चूज़ कर लीजिएगा। चूज़ करने के बाद दोस्तों नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए अप्लीकेशन ईमेल दिया गया है, अप्लीकेंट ईमेल, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी फिल कर दीजिएगा। री इंटर अप्लीकेंट ईमेल एड्रेस में दोबारा से ईमेल आईडी को फिल करेंगे। यहाँ पे आप पासवर्ड एक बना लेंगे, पासवर्ड मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दे रहा हूँ, आप इस प्रकार का पासवर्ड बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे बढ़ेंगे, री इंटर पासवर्ड दिया गया तो वही पासवर्ड को यहाँ पे दोबारा से एंटर कर देंगे। अब यहाँ पे मोबाइल नंबर दे दीजिएगा अपना, री इंटर मोबाइल नंबर में दोबारा से मोबाइल नंबर देंगे वही नंबर को। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, ये जो आपको कैप्चा दिखाई दे रहा है six one three eight six seven, इसको यहाँ पे लिख के यहाँ रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप जैसे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखेंगे आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, यहाँ पे इस प्रकार से दिखाई देगा। उस ओटीपी को यहाँ पे ओटीपी रिसीव ऑन मेल पे लिख देंगे। यहाँ पे देखिए ओटीपी को लिखेंगे, इस कैप्चा को यहाँ नीचे जो है two six two one three five जो दिया है लिख के यहाँ पे सबमिट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर लॉगिन करना पड़ेगा। चलिए मैं अब लॉगिन करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। अब यहाँ दोस्तों लॉगिन के ऑप्शन पे आ जाएंगे फिर से उसी पोर्टल पे। तो यहाँ देखिए अपना ईमेल आईडी फिल कर दीजिएगा, जो भी ईमेल आईडी होगा। उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड अपना जो आप क्रिएट किए हैं उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल कर देंगे। पासवर्ड यहाँ पे फिल करने के बाद नीचे बढ़िएगा, यहाँ जो आपको कैप्चा दिखाई दे रहा है eight eight seven eight four seven four one यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद यहाँ लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब जैसे ही लॉगिन करेंगे यहाँ देखिए कुछ ऐसा आएगा इंटरफेस, अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अपडेट करेंगे, यहाँ पे अब आपको पर्सनल डिटेल यहाँ पे भरना पड़ेगा। जैसे देखिए ऊपर आपका नाम पहले से शो करेगा, अप्लीकेंट जेंडर यहाँ से अपना जेंडर चूज़ कर लेंगे, डेट ऑफ बर्थ आपका शो करेगा, कैटेगरी अपना चूज़ करेंगे, जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी है, ईडब्ल्यूएस है, जो होंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ करिएगा। अब जैसे मान लीजिए आप यहाँ पे ईडब्ल्यूएस चूज़ करते हैं तो यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर देंगे, इशू डेट देंगे, किस तारीख को जारी किया गया है। यहाँ पे एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस के यहाँ जो है कि बाद का होना चाहिए आपका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, ठीक है। यदि उसके बाद मान लीजिए आप ओ बी सी चूज़ करते हैं तो यहाँ पे O B C certificate number देंगे, एक जुलाई जो है इक्कीस के बाद का आपका होना चाहिए ओ बी सी सर्टिफिकेट, ठीक है। उसके बाद यहाँ एस सी चूज़ करेंगे तो यहाँ पे देखिए S C certificate number fill करिएगा ऊपर। उसके बाद कैटेगरी सर्टिफिकेट कब जारी किया गया है उसको यहाँ पे दे देंगे। तो अपने अकॉर्डिंग अपनी यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ देखिए अल्टरनेट ईमेल आईडी कोई है तो दे दीजिएगा, नहीं तो इसको छोड़ सकते हैं। अल्टरनेट मोबाइल नंबर है तो दे सकते हैं, नहीं तो इसको भी आप छोड़ सकते हैं। यहाँ से आप अपना ब्लड ग्रुप चूज़ कर लेंगे यदि पता होगा तो, नहीं होगा तो छोड़ सकते हैं। यहाँ पे are you a citizen of India यहाँ पे येस कर देंगे। आगे बढ़ेंगे, यहाँ से देखिए रिलीजन में अपने धर्म को सिलेक्ट कर लेंगे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जो भी आप होंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अपने धर्म को चूज़ कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे दिया गया है फैमिली डिटेल्स। यहाँ पे मदर्स नेम में अपने माता जी का नाम फिल कर दीजिएगा। मैं यहाँ पे डेमो तौर पर भर रहा हूँ जो कि रियल नहीं है। उसके बाद यहाँ उनका मोबाइल नंबर देना है तो दे सकते हैं, नहीं तो छोड़ सकते हैं इसको। यहाँ पर देखेंगे फादर्स नेम का ऑप्शन है, यहाँ पे पिताजी का नाम फिल कर दीजिएगा। ये भी मैं डेमो तौर पर ही भर रहा हूँ जो कि रियल नहीं है। उसके बाद यहाँ पे पिताजी का मोबाइल नंबर है तो दे सकते हैं, अर्थात इसको भी आप छोड़ सकते हैं। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए पेरेंट्स गार्जियन कॉन्टैक्ट नंबर, तो ये माता पिता में से दोनों में से किसी एक का यहाँ पे नंबर, मोबाइल नंबर दे दीजिएगा। उसके बाद देखेंगे MGKVP registration detail, यहाँ पे पूछेगा आपसे have you enrolled in MGKVP before, यानी इसके पहले आप महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में फॉर्म भरे हैं, तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देंगे। तो यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग जवाब दीजिएगा। उसके बाद अदर कैटेगरी में यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे दिव्यांग कैंडिडेट होंगे तो यहाँ पे अपनी दिव्यांगता का प्रकार चूज़ करेंगे, किस प्रकार का। यदि दिव्यांग आप नहीं होंगे तो यहाँ पे not applicable का भी ऑप्शन है, तो not applicable choose कर सकते हैं। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ करिएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ दिया गया है are you a member of dependent freedom fighter, यानी स्वतंत्रता सेनानी से रिलेटेड आप होंगे तो यहाँ पे यस और नो में जवाब देंगे। आगे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए एड्रेस का ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पे अपना पूरा पता फिल करिएगा, जैसे विलेज का नाम, यहाँ एड्रेस लाइन टू में अपने पोस्ट का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कंट्री का ऑप्शन है, यहाँ पे अपना कंट्री सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ स्टेट में जाके अपने राज्य को सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिस भी राज्य के आप निवासी होंगे अपने राज्य को चूज़ करेंगे। सिटी यहाँ पे अपने ज़िले का नाम लिख सकते हैं, ज़िले का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ से अपना चूज़ कर लीजिएगा, जिस ज़िले के आप निवासी होंगे अपने ज़िले को यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पिन कोड अपना एंटर करेंगे। पिन कोड एंटर करने के बाद ऊपर का पता आपका परमानेंट पता होगा, तो यहाँ देखेंगे चेक बॉक्स मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे तो नीचे ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा।
पॉपअप आएगा, ओके करेंगे। अब देखिए आपने जो वर्तमान में सब फिल किया है वो सारी जानकारी यहाँ पे प्रीव्यू बन के कुछ ऐसा दिखाई देगा, जिसको कि पढ़ लीजिएगा ध्यानपूर्वक सब सही है कि नहीं। यदि कुछ गलती होगा तो अपडेट का ऑप्शन नीचे रहेगा, अपडेट डिटेल्स पे क्लिक करके अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो सही होगा तो प्रोसीड टू नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। तो प्रोसीड टू नेक्स्ट करेंगे। यहाँ देखिए स्पोर्ट्स कोटा डिटेल, यानी कि आप स्पोर्ट्स पर्सन होंगे तो इसकी जानकारी देंगे जिसमें कि आपको बेनिफिट मिलेगा एग्जाम में। कुछ तो यहाँ पे देखेंगे दिया गया है if you wish to apply in sports supplementary quota click to update detail button. तो यहाँ पे add and update sport detail के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यदि आप स्पोर्ट पर्सन होंगे तो, ठीक है। तो सिंपल इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे दिया गया है किस रैंक के आप खिलाड़ी हैं, जैसे आपका फर्स्ट रैंक है तो दस नंबर मिलेगा आपको, तो इसके अकॉर्डिंग कुछ आपको जो है बेनिफिट मिलेगा। तो यहाँ पे यदि अप्लाई अंडर स्पोर्ट अचीवमेंट तो यहाँ पे यस करेंगे, अगर आप स्पोर्ट्समैन नहीं होंगे तो यहाँ पे नो करके आगे बढ़ जाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ओके कर देंगे, पॉपअप आएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाएंगे। प्रोसीड टू नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद पेज लोडिंग लेगा। अब देखिए आप आ जाएंगे यहाँ पे अदर डिटेल के ऑप्शन पे। यहाँ पे दिया गया है are you a ward of university employ father, मतलब यानी कि आपके माता या पिता दोनों में से कोई लोग महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ के एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पे यस यहाँ पे चूज़ करेंगे। जैसे कि टीचिंग स्टाफ पे हैं या नॉन टीचिंग स्टाफ पे हैं तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ चूज़ करेंगे। अगर कोई स्टाफ नहीं होंगे तो not applicable choose करिएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे दिया गया है national cadet corps NCC certificate आपके पास है या एनएसएस का सर्टिफिकेट है, तो सिलेक्ट पे क्लिक करके यहाँ से चूज़ कर लेंगे एनसीसी का कौन सा सर्टिफिकेट है, बी है, सी है या एनएसएस में कौन सा है, वो आप चूज़ करेंगे अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देखेंगे मिल जाएगा, नहीं तो अगर नहीं होंगे तो नो सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पे डिपेंडेंट आप सोल्जर यानी कि सोल्जर्स पे आप डिपेंडेंट है तो यहाँ पे चूज़ करेंगे। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में आपके पिता इसमें सर्विस में हैं, सोल्जर्स हैं या एक्स सर्विस मैन हैं, या तो उनकी जॉब इसमें जम्मू कश्मीर में है, पैरामिलिट्री फोर्स में है, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ करिएगा। यदि कोई नहीं होंगे तो यहाँ पे नो के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए लैंग्वेज का ऑप्शन मिलेगा आपको, यानी कि यहाँ पे इंग्लिश दिया गया है तो इंग्लिश आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, राइट कर सकते हैं, स्पीक कर सकते हैं, चेकबॉक्स पे टिक करना है। हिंदी आप पढ़ सकते हैं, राइट कर सकते हैं या स्पीक कर सकते हैं, तो यहाँ पे चेकबॉक्स पे टिक करिएगा। अदर लैंग्वेज कोई आप जानते होंगे तो उसकी जानकारी यहाँ पे देंगे। यहाँ पे अदर लैंग्वेज टू भी कोई जानते होंगे जानकारी देंगे। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, यहाँ देखेंगे अदर्स जानकारी का प्रीव्यू कुछ ऐसा दिखाई देगा, जिसको कि एक बार ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। कोई गलती हुआ तो अपडेट डिटेल पे क्लिक करेंगे, नहीं तो प्रोसीड टू नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ देखिए अपलोड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसकी साइज रहेगी फोटो और सिग्नेचर की दस से लेकर पाँच सौ के बी के बीच का रहेगा। तो यहाँ पे देखेंगे अपलोड करने के लिए सेलेक्ट फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपको ये आपके गैलरी में लेके जाएगा, तो वहाँ पे जहाँ भी फोटो आपका होगा फोटो यहाँ से चूज़ करिएगा, ओपन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे स्टार्ट अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे यहाँ फोटो आपका अपलोड हो जाएगा। उसके बाद नीचे बढ़िएगा, यहाँ पे सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे सिग्नेचर भी अपना अपलोड कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए नेक्स्ट प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा आपको।
तो यहाँ पर नेक्स्ट प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए जो भी आपने वर्तमान में जानकारी दिया है पूरा एक से शुरू से लेकर अंत तक का, उसका प्रीव्यू कुछ ऐसा दिखाई देगा जिसको कि बहुत ध्यानपूर्वक आप पढ़ लीजिएगा, सब सही सही आप भरे हैं कि नहीं, ठीक है। यहाँ पे देखिए फोटो अपडेटेड हो गया है, सिग्नेचर भी अपलोडेड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे बढ़ेंगे, सबमिट एंड लॉक के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे चेकबॉक्स मिलेगा, चेकबॉक्स पे टिक करेंगे, कंफर्म एंड लॉक के ऑप्शन पे क्लिक कर। अब दोस्तों यहाँ पे आप आ जाएंगे सेलेक्ट द प्रोग्राम के ऑप्शन पे। तो यहाँ से आपको चूज़ करना है कि आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ आपको पीजी के लिए अप्लाई करके दिखाऊंगा क्योंकि यूजी पे मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो अब यहाँ पे देखिए सेलेक्ट यहाँ पे प्रोग्राम के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इनमें से आप यहाँ पे मास्टर पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम को चूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। पीजी के लिए अप्लाई करते हैं तो इसको चूज़ कर लेंगे। उसके बाद देखिए प्रोग्राम सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो इनमें से बहुत सारे सब्जेक्ट यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप जिस भी सब्जेक्ट से करना चाहते हैं, मास्टर डिग्री लेना चाहते हैं, उस सब्जेक्ट को आप चूज़ कर लीजिएगा। सभी का प्रक्रिया एक समान है। मैं इनमें से किसी एक को चूज़ करके दिखाऊंगा। जैसे मैं सोशियोलॉजी से फॉर्म भर के दिखाऊंगा आपको, तो आप इनमें से किसी भी सब्जेक्ट को चूज़ करेंगे तो इसकी जो प्रक्रिया है फॉर्म भरने का सेम सेम टू सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार से चूज़ कर लेंगे। अब देखेंगे यहाँ पे दिया गया है 2022 के पहले जो लोग ग्रेजुएशन पास किए हैं वो लोग इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे, यानी कि 22 में आप पास किए हैं, 23 में किए हैं और 24 में अपीयरिंग है, तो आप इसको जो है फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको अपनी फैकल्टी चूज़ करने का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से फैकल्टी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। प्रोसीड करेंगे, यहाँ देखिए आपका जो प्रीव्यू है अभी भी आप सेलेक्ट किए हैं वो कुछ इस प्रकार से शो करेगा। यहाँ पे आपका सब्जेक्ट शो करेगा, यहाँ पे देखिए कुछ ऐसा शो करेगा। उसके बाद यहाँ से नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। और आप जैसे ही नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे देखेंगे पर्सनल डिटेल्स आपका शो करेगा, जो कि मैं पहले रजिस्ट्रेशन के बाद जब फॉर्म फिल किया था उसमें दिखाया हूँ मैं, वही वही चीज़ आपका यहाँ पे ओपन होगा। उसके बाद नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। अब देखिए यहाँ पे एकेडमिक डिटेल, यानी कि अब आपको एकेडमिक डिटेल यहाँ पे भरना पड़ेगा। तो ये जो चेक बॉक्स है गोला कलर का, इस पर टिक कर दीजिएगा। नीचे बढ़ेंगे, यहाँ पे कक्षा दस की जानकारी आप फिल करेंगे। यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करके किस सन में आप हाई स्कूल पास किए हैं उसको चूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए परसेंटेज चूज़ का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ दोस्तों देखिए आपको रेड कलर में ये सब बॉक्स दिखाई दे रहा होगा, तो इसको माइंडली नहीं लीजिएगा क्योंकि ये मैं पहले से रजिस्टर किया हुआ था तो पहले से मेरा डाटा इसमें सेव था, तो मैं इसको डिलीट करके जो है आपको समझाने के लिए बस डिलीट किया हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कक्षा दस का यहाँ पे परसेंटेज फिल कर दीजिएगा। और उसके बाद देखेंगे यहाँ कक्षा दस में डिवीजन क्या था आपका, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसको लिख दीजिएगा। यहाँ पे देखिए कक्षा दस कहाँ से पास किए हैं उस स्कूल का नाम लिखेंगे, पते के साथ पूरा लिख दीजिएगा, ठीक है, ऐसे लिख देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे कक्षा दस का बोर्ड यूनिवर्सिटी क्या था आपका, यूपी बोर्ड सीबीएसई बोर्ड जो होगा उसको यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे दिया है क्लास सब्जेक्ट या कॉम्बिनेशन, तो कक्षा दस में आपका जो भी सब्जेक्ट था छः सब्जेक्ट यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है, सब्जेक्ट लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे रोल नंबर लिख देंगे हाई स्कूल का। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आगे बढ़ जाइएगा। नीचे बढ़ेंगे, अब देखिए यहाँ पे आपको कक्षा बारह की जानकारी देना पड़ेगा। तो कक्षा बारह आप किस सन में पास किए हैं यहाँ से सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद यहाँ पे एक बोर्ड का नाम लिख देंगे, यहाँ पे रोल नंबर लिख देंगे, कक्षा बारह का रोल नंबर जो भी था आपका यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद क्लास यहाँ डिवीज़न में फर्स्ट सेकंड थर्ड अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिएगा। कितना परसेंटेज आप पाए थे उस परसेंटेज को यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे, यहाँ यहाँ पे लिखेंगे कक्षा बारह आप किस इंस्टीट्यूट से पास किए, यानी अपने कॉलेज का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा जहाँ से आप कक्षा बारह पास किए हैं, ठीक है, पते के साथ लिखिएगा। उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट कौन कौन सा था आपका, तो यहाँ पे सब सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कक्षा बारह में पाँच सब्जेक्ट होगा, पाँचों सब्जेक्ट को यहाँ पे लिख दीजिएगा, इस प्रकार से लिख देंगे। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल यानी ग्रेजुएशन की जानकारी आप देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन स्टेटस पे क्लिक करेंगे, आप पास हैं या अपेयरिंग है तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लीजिएगा। पास होंगे तो पास चूज़ कीजिएगा, नहीं तो अपेयरिंग चूज़ करिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए ग्रेजुएशन या यहाँ पे फाइनल एग्जामिनेशन यानी कब पास किए थे आप फाइनल ईयर, तो यहाँ से सन को चूज़ कर लेंगे। यहाँ पे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यानी दो सब्जेक्ट जो आपका लास्ट में होता है वो ग्रेजुएशन में कौन कौन सा था उसको यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दिया गया है नीचे have you passed graduation with honours, तो आप हॉनर्स से पास किए हैं तो यहाँ पे यस और नो में जवाब दे देंगे। उसके बाद यहाँ देखिए दिया गया है graduation name of the board university, कहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया है उस यूनिवर्सिटी का यहाँ पे नाम दे देंगे, ठीक है। तो जो भी यूनिवर्सिटी नाम होगा आपने दे दीजिएगा। ऐसे आप महात्मा गांधी से ही ग्रेजुएशन किए होंगे तो यहाँ पे काशी विद्यापीठ का ही नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे दिया गया है नीचे ग्रेजुएशन इंस्टीट्यूट कॉलेज, तो यहाँ आप महात्मा गांधी से ही किए हैं या अदर्स जगह से किए हैं तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। यदि अदर्स से किए होंगे तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे नाम लिखना पड़ेगा उस महाविद्यालय का, नहीं तो महात्मा गांधी से होंगे तो महात्मा गांधी ही चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ ग्रेजुएशन कोर्स नेम, तो आपने कौन सा कोर्स कर रखा है ग्रेजुएशन में, तो यहाँ इस प्रकार से लिख देंगे। उसके बाद नीचे बढ़िएगा, यहाँ पे ग्रेजुएशन में डिवीज़न आपका क्या था, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसको लिख दीजिएगा। ग्रेजुएशन की आपका रोल नंबर क्या था यहाँ पे लिख देंगे रोल नंबर वाले ऑप्शन में। उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए दिया गया है graduation percentage for candidate whose qualification status is appearing appearing average percentage till last examination should be previous year if you, यहाँ पे देखिए दिया गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि यदि आप मान लीजिए पास हैं, ठीक है, रिजल्ट आपके हाथ में है तो परसेंटेज लिखेंगे ग्रेजुएशन में कितना परसेंटेज आपका था। यदि आपका अपीयरिंग है, अपीयरिंग है तो यहाँ पे आप लास्ट ईयर यहाँ पे दिया लिखा हुआ है ना, तो लास्ट ईयर का आपका परसेंटेज कितना था उसको यहाँ पे औसत लिखेंगे, कितना एवरेज उसका परसेंटेज था उसको लिख दीजिएगा। जैसे कि मान लीजिए आप फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का परसेंटेज मिला लीजिएगा, जितना भी बनेगा उसका जो है औसत निकाल के यहाँ पे भरेंगे अपीयरिंग वाले, ठीक है। इतना क्लियर हो गया है। तो यहाँ पे पास होंगे तो परसेंटेज लिख दीजिएगा, अपीयरिंग वाले जो है अपना लास्ट ईयर का औसत निकाल के यहाँ पे परसेंटेज लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों सेवन नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा, आगे बढ़ेंगे। अब देखिए यहाँ पे कुछ आपका इस प्रकार से प्रीव्यू दिखाई देगा जो अभी भी आपने भरा हुआ है, ये हाई स्कूल इंटर की जानकारी, ग्रेजुएशन की जानकारी दिए हैं आप, वो कुछ इस प्रकार से आपका शो करेगा। स्क्रॉल करके नीचे बढ़िएगा, उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो देखिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपका शो करेगा जानकारी।
ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट करके फिर आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पे आप आ जाएंगे देखिए अपलोडिंग के सेक्शन पे। तो यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर तो ऑलरेडी हम लोग अपलोड कर दिए थे रजिस्ट्रेशन के बाद ही जो है। उसके बाद देखिए यहाँ पे कक्षा दस का मार्कशीट अपलोड करना है, जो कि दस से लेकर पाँच सौ के बी के बीच का रहेगा। ठीक है, सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करके अपलोड कर दीजिएगा। यहाँ पे कक्षा बारह का मार्कशीट अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। यदि मान लीजिए आपका अपीयरिंग होगा तो होगा तो शायद यहाँ पे ये ऑप्शन ना आए। मैं पास सेलेक्ट करके फॉर्म भर, भर के दिखाया हूँ, तो इसलिए ये ऑप्शन अपलोडिंग का आया है, तो हो सकता है आप में ना आए। उसके बाद आगे बढ़ के यहाँ पे प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए आपकी सारी जानकारी कुछ इस प्रकार से बन के आ जाएगा। तो आपने अभी भी जितना भी जानकारी यहाँ पे फिल किया हुआ है सारी जानकारी यहाँ पे शो करेगी। बहुत ध्यानपूर्वक अच्छे से पढ़ते हुए नीचे आइएगा। नीचे बढ़ेंगे, यहाँ पे आपको सबमिट का बटन दिखेगा, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब आप सबमिट जैसे ही करेंगे यहाँ पे देखेंगे आपकी जानकारी कुछ ऐसा शो करेगा, वेरीफाई करना पड़ेगा। तो यहाँ के बाद यहाँ पे देखिए वेरीफाई डिटेल में यहाँ पे सभी चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, नाम पे, डेट ऑफ बर्थ पे, पिता के नाम पे, कैटेगरी पे, यहाँ पे सभी पे चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। दोस्तों मैं इसको रियल में फॉर्म को नहीं भर रहा हूँ, बस आपको समझाने के लिए मैं डेमो तौर पे इसको भरा हूँ। ठीक है, उसके बाद यहाँ देखेंगे पेमेंट गेटवे I C I C I C पे क्लिक कर दीजिएगा। अब पेमेंट करने का बारी आ गया है, पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ देखेंगे net banking, debit card, credit card, UPI से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। यूपीआई जिससे भी आसान होगा उसको सिलेक्ट करिए। जैसे आप यूपीआई चूज़ करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये सब ऑप्शनल है, इसको नहीं भरना है। ऊपर आपका मोबाइल नंबर शो करेगा, तो ये सब ऑप्शनल है, इसको नहीं भरना है। आप सीधे यहाँ पे देखिए क्यू आर कोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, क्यू आर कोड पे क्लिक कर देंगे। यहाँ प्रोसीड नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ इस क्यू आर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर दीजिएगा। ध्यान दीजिएगा पेमेंट के टाइम आपको जब पेमेंट कर देंगे तो रिफ्रेश वगैरह नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपका हंड्रेड परसेंट पेमेंट फंसने का चांस होता है। जब आपका ये पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा तो ये ऑटोमेटिक आपको रिडायरेक्ट कर देगा प्रिंट आउट के लिए। प्रिंट आउट आप अपना ले लेंगे और आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आपका फॉर्म कंप्लीट होगा। तो आशा करूंगा वीडियो आपको समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।